तो इस वीडियो में स्पेशली मैं दो टाइप का इन्वेस्टर के बारे में बात करेंगे। पहले टाइप का इन्वेस्टर जो आप लोगों का ऑलरेडी SIP चल रहा है, लेकिन सोच रहे हैं हाथ में कुछ पैसा है और बाजार भी अच्छा कर रहा है तो थोड़ा सा LUMPSUM किया जाए, अपना इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जाए ताकि आगे जाके ज़्यादा मुझे मुनाफा मिल सके। सेकेंड टाइप का इन्वेस्टर है जो लोग अभी भी बिल्कुल नए हैं मार्केट में, वो तीन चार साल से निवेश नहीं करके आ रहे हैं, अभी नया नया चाह रहे हैं कि बाजार में वो लोग निवेश करें, क्योंकि बैंक में एफडी का रेट बहुत ही कम है, पीपीएफ का रेट भी कम है, तो क्यों ना शेयर मार्केट में या फिर म्यूचुअल फंड के जरिए थोड़ा सा मुनाफा अच्छा कमा लिया जाए। और उसमें अगर वो लोग अभी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो SIP उन लोगों को बहुत ही लॉन्ग ड्यूरेशन का लगता है। तो ऐसा सोचेंगे कि पहले मैं थोड़ा सा LUMPSUM डाल देता हूं दो लाख तीन लाख रुपए, उसके बाद SIP भी स्टार्ट कर लूंगा ताकि मेरा जो मेन कॉर्पस है वो भी बढ़ता रहे। इन दोनों टाइप का इन्वेस्टर ही आप लोग एक चीज को भूल रहे हैं, वो है मार्केट टाइमिंग, जो LUMPSUM के लिए बहुत जरूरी है। इस वीडियो में मैं डेटा के साथ आप लोगों के साथ ये बात शेयर करूंगा और कैसे आप लोगों को LUMPSUM को स्ट्रेटेजिकली यूज करके मुनाफा ज्यादा से ज्यादा कमा सकते हैं अपने ओवरऑल पोर्टफोलियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं आपका चैनल Sanjoy Talks. देखिए, दोनों टाइप के इन्वेस्टर में एक बात तो कॉमन है कि हम लोग LUMPSUM करके मुनाफा एक्स्ट्रा कमाना चाहते हैं। तो उसके लिए एक चीज तो आप जानते हैं कि ये फॉर्मूला एकदम सभी के लिए सेम है कि आपको ज्यादा मुनाफा कमाने के लिए आपको बाई करना होगा लोअर लेवल में और सेल करना होगा हायर लेवल में। ये सिंपल रूल है, सभी को मालूम है। लेकिन इसको इंप्लीमेंट कैसे करेंगे यहां पे ही प्रॉब्लम आ जाता है। ये सबसे कम दाम में बाई करने में दो प्रॉब्लम आ जाता है। एक है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम कि कितना लो, मतलब लो का तो कोई डिफिनेशन होगा ना, आपके लिए जो लो है वो मेरे लिए लो नहीं भी हो सकता है, क्योंकि मेरा रिस्क एपेटाइट ज्यादा है, मैं और भी अगर मार्केट में गिरावट आए तो भी मैं झेल पाऊंगा, तो मेरे लिए वो लो नहीं है, वो एक अपॉर्चुनिटी है और भी ज्यादा म्यूचुअल फंड यूनिट्स को खरीदने के लिए। और जिन लोगों के पास मान लीजिए उतना ज्यादा रिस्क नहीं ले पा रहे हैं तो उन लोगों के खरीदने के बाद अगर मार्केट नीचे आ जाते हैं तो वो लोग पैनिक होके सेल के लिए भी सोचेंगे। तो दोनों का नजरिया अलग हो जाता है बाजार नीचे के तरफ आने के टाइम। तो इसीलिए इन्वेस्टर के ऊपर साइकोलॉजी एक बहुत जरूरी बात है। लेकिन यहां पे तो मैं डेटा देके आप लोगों के साथ बात करने वाला हूं, तो डेटा क्या बोल रहा है देखिए, अगर आप देखेंगे LUMPSUM जो हम एक साथ कर रहे हैं, LUMPSUM का पहले थोड़ा सा डेफिनेशन जो आप लोगों को बहुत लोग नहीं समझ रहे हैं उसको क्लियर करता हूं। अपना पोर्टफोलियो में जो भी अमाउंट आप देखेंगे एक साथ आप दे रहे हैं मार्केट में, उसको LUMPSUM नहीं बोला जाता है। मान लीजिए आपका ओवरऑल पोर्टफोलियो में पांच फंड है और हर एक में आप पांच हजार रुपए करके SIP कर रहे हैं, यानी पच्चीस हजार रुपए का टोटल एसआईपी एक मंथ में जा रहा है। उस हिसाब से अगर आप कोई मंथ में अपना ओवरऑल पोर्टफोलियो में एक लाख रुपए का निवेश करना चाहते हैं तो उसको आप जरूर LUMPSUM बोल सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप एक मंथ में टोटल एक्स्ट्रा पांच हजार रुपए वो उसमें डालने का कोशिश करेंगे तो उसको आप LUMPSUM ना बोल के टॉपअप बोल सकते हैं, वो LUMPSUM नहीं है। क्योंकि इसमें देखिए क्या होता है, जब आप टॉपअप करते हैं ना तब आप ज्यादा कल मार्केट गिर जाएगा कि नहीं या एक मंथ में मार्केट गिरेगा कि नहीं, इसके ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि पांच हजार जो रुपए है वो आपका ओवरऑल पच्चीस हजार का जो टोटल आपका एसआईपी चल रहा है उस हिसाब से कम ही है। तो अगर बीस परसेंट आपका पांच हजार वो एक्स्ट्रा निवेश करने के बाद भी अगर बीस परसेंट का मार्केट में गिरावट आ जाए तो भी एब्सोल्यूट टर्म में सिर्फ एक हजार रुपए का लॉस हुआ आपका वो पांच हजार रुपए जो आप एक्स्ट्रा डाले थे। लेकिन वहीं अगर आप LUMPSUM करते हैं एक लाख रुपए का, तब अगर बीस परसेंट का गिरावट आ जाए तो आपका बीस हजार रुपए का लॉस होगा। तो वो साइकोलॉजिकली ज्यादा इफेक्ट करता है। तो इसीलिए टॉप अप अमाउंट और LUMPSUM अमाउंट को क्लियर कीजिए। आपके पोर्टफोलियो के लिए कौन सा टॉप अप अमाउंट है और कौन सा LUMPSUM है उसको डिसाइड करना सीखिए। इससे एक बात तो क्लियर हो गया, अगर मैं उतना ज्यादा रिस्क ना ले पाऊं कि एक लाख रुपए लगा दिया और बीस परसेंट या बीस हजार रुपए का मुझे लॉस नहीं देखना है, मैं ऐसा झेल नहीं सकता हूं, तो हमेशा छोटा-छोटा टुकड़ों में आप टॉप अप करते जाइए। वही एक लाख रुपए को डिवाइड कर दीजिए अपना जो एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो है जहां पे आपका ऑलरेडी एसआईपी चल रहा है चार या पांच फंड में, वहां पे ही आप अच्छा परफॉर्मिंग फंड्स में वही एक लाख को डिवाइड करके कोई टुकड़ों में डिवाइड करके हर महीने डालिए, ताकि आपका पांच छह महीने में पूरा एक लाख रुपए मार्केट में निवेशित हो जाए। ऐसा एक अप्रोच आप कर सकते हैं। लेकिन यही LUMPSUM को अगर आप थोड़ा सा स्ट्रेटेजिकली यूज करेंगे तो आपका ओवरऑल पोर्टफोलियो में बहुत ही ज्यादा रिटर्न कमा सकते हैं। उसके लिए थोड़ा सा एग्जाम्पल के साथ बाद में बताता हूं। पहले सेकेंड टाइप का इन्वेस्टर के बात कर लेते हैं, जो लोग बिल्कुल नए आए हैं मार्केट में, तीन चार महीना ही हुआ है और अभी उसके पास थोड़ा सा अमाउंट है जिसको वो LUMPSUM करना चाहते हैं। तो LUMPSUM आप लोगों के हिसाब से देखिए, किसी के लिए दस हजार रुपए भी LUMPSUM हो सकते हैं, किसी के लिए एक लाख रुपए, पांच लाख रुपए भी LUMPSUM हो सकता है। इन्वेस्टर टू इन्वेस्टर वेरी करता है। अगर आप नए निवेशक हैं तो आप खुद से समझने का कोशिश कीजिए। आज भी हम लोगों का समाज में शेयर मार्केट, म्यूचुअल फंड, इन सभी को ओपनली डिस्कस नहीं किया जाता है। आज भी बहुत लोगों के मन में है कि शेयर मार्केट तो जुआ है, यहाँ पे ऐसा होता है, यहाँ पे ना जाओ तो अच्छा है, ये सब अभी भी मन में है सोशल में।
अभी अगर मान लीजिए आपका जो फर्स्ट जो एक्सपीरियंस है म्यूचुअल फंड या स्टॉक मार्केट को लेके, वो अगर आपको भी नेगेटिव फर्स्ट एक्सपीरियंस रहा तो आपके मन में भी वही आ जाएगा कि स्टॉक मार्केट को तो यार जुआ है, यहाँ पे पैसा डूब ही जाता है, क्योंकि म्यूचुअल फंड एक तरीके से स्टॉक मार्केट ही है, इक्विटी म्यूचुअल फंड। तो आप लोगों का मन में नेगेटिव एक धारणा पैदा हो जाएगा अगर आप पहले ही अपना LUMPSUM में ज्यादा लॉस हो जाए तो। और देखिए सभी लोग बोलेगा, मैं भी बोलता हूं कि लॉन्ग टर्म में म्यूचुअल फंड, स्टॉक मार्केट सब कुछ इन्वेस्टमेंट अच्छा है, लेकिन शॉर्ट टर्म में पेन तो झेलना पड़ता है ना। शॉर्ट टर्म में अगर दो तीन महीने एक साल में अगर आपका पोर्टफोलियो दस परसेंट नीचे जाएगा तो आप लोग अगर नए इन्वेस्टर है और आप लोगों का माइंडसेट ऐसा नहीं है, आप लोग सिर्फ तेजी ही देखे आए हैं लास्ट एक साल डेढ़ साल में बाजार में, तो आप लोगों का मन में धक्का लगना स्वाभाविक है। आप लोग समझ सकते हैं कि क्या हो गया यार, नहीं यार स्टॉक मार्केट में मेरा तो पैसा डूब गया, लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म बोल रहा है लेकिन शॉर्ट टर्म में तो अभी मेरा तो पैसा तो डूब गया है, इससे अच्छा है बैंक में रखते तो अच्छा पैसा होता। हाँ, मैं जानता हूं बहुत लोग अभी ये माइंडसेट से निकल आए हैं, धीरे-धीरे जितना दिन जा रहे हैं आप लोग इन्फॉर्म्ड इन्वेस्टर बन रहे हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं ऐसा पैनिक सिचुएशन सभी के मन में आता है। और जितना भी सीजन्ड इन्वेस्टर हो क्यों ना हो, वो भी जब बियर फेज आता है तब पैनिक में बहुत सारा अच्छा फंड, अच्छा स्टॉक को सेल कर देते हैं। तो इसका रेमेडी क्या है, अभी आ जाते हैं जो मैं टाइमिंग के बारे में आपको डेटा के साथ आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला था वो फेज। ये जो पार्ट मैं डिस्कस करने वाला हूं ये बोथ टाइप ऑफ इन्वेस्टर, जो दो टाइप के इन्वेस्टर है सभी के लिए एप्लीकेबल है। देखिए LUMPSUM को आप लोगों को स्ट्रेटेजिकली यूज करना है तो ही LUMPSUM से आप लोग ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा सकते हैं, नहीं तो LUMPSUM करने का कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आप फिर SIP कीजिए, रेगुलर इन्वेस्टमेंट कीजिए, ठीक है ना। LUMPSUM आपको करना क्यों है, ताकि आप लोगों को बाई एट लो मिले बाजार में। तब LUMPSUM करने के लिए ज्यादा सोचिए जब बाजार में सभी को एकदम डर पैदा हुआ हो, कोई भी स्टॉक मार्केट के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, सब लोग डेप्ट फंड के बारे में बात, क्योंकि तब डेप्ट फंड ज्यादा रिटर्न दे रहा था, तब इक्विटी मार्केट को कोई टच भी नहीं करने वाला था। तब होता है LUMPSUM करने का सुनहरा समय, ठीक है। वो मिस भी हो सकता है कभी-कभी, और ये भी हो सकता है आपको बाई करने के बाद भी पांच दस परसेंट करेक्शन हो, वो ठीक है, एकदम नीचे आप पकड़ नहीं पाएंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा कुशन आप लोगों के पास रहेगा। उस टाइम होता है आपका LUMPSUM करने का सुनहरा समय। अभी जब सभी का पोर्टफोलियो ग्रीन है, इक्विटी को लेके बूम है, मेरा भी पोर्टफोलियो अच्छा है, सभी का इंक्लूडिंग आप लोग सभी का अच्छा है, तब थोड़ा सा इक्विटी मार्केट में ज्यादा बड़ा LUMPSUM करने का मत सोचिए, TOP UP जरूर कीजिए, लेकिन LUMPSUM आप लोग थोड़ा सा रुक जाइए। नए इन्वेस्टर है तो एकदम बिल्कुल थोड़ा सा रुक के, अ, कीजिए। आप लोग SIP स्टार्ट कीजिए ना, SIP कीजिए, क्योंकि बाजार में अगर गिरावट भी आता है, करेक्शन आता है, कंसोलिडेशन आता है, तब भी आपको जो SIP है वो आपको एवरेज आउट करता जाएगा। देखिए ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये सब फेज मैंने पर्सनली झेला है, इसीलिए मैं बोल रहा हूं, डेटा देके बोल रहा हूं। 2008 में भी हुआ था, 2008 का जो पीक हुआ था उसको बाजार में उसके बाद गिरावट आया, उसके बाद नेक्स्ट जब 2008 का पीक को क्रॉस करने में बाजार को, सेंसेक्स को 3 से 4 साल लग गए थे। मान लीजिए आज के दिन में आप देख रहे हैं 6 महीने में आपको मतलब 20% का रिटर्न देखने को मिल रहा है, लेकिन तब 4 से 5 साल तक कोई रिटर्न नहीं मिला है LUMPSUM। कोई अगर 2007-2008 में LUMPSUM करके बैठा रहता मार्केट के हाई में, अगर SIP करता तो एवरेज आउट होता, ठीक है, लेकिन जब टॉप में अगर LUMPSUM करता तो 4 से 5 साल वो लोगों में कोई भी रिटर्न जनरेट नहीं करके दिया था वो LUMPSUM. तब क्या होता, फ्रस्ट्रेशन आता। और तब 2008-9 में डेप्ट फंड बहुत अच्छा कर रहा था जब बाजार में करेक्शन चल रहा था। तो एज ए इन्वेस्टर आप देखते, अरे मैं अगर इक्विटी में LUMPSUM ना करके डेप्ट में LUMPSUM करता तो मुझे तो बहुत अच्छा रिटर्न मिलता ये 5 साल में, 5 साल में तो कुछ भी रिटर्न नहीं मिला। लेकिन वही अगर कोई लोग वो उसको पकड़ के रखते, आज देखिए 2008 से बाजार कितना गुना हो गया है। लेकिन वही होता है, मान लीजिए आप सिर्फ 3-4 साल के लिए नजरिया लेके LUMPSUM कर रहे हैं तो एक रिस्क हो जाता है ना, क्योंकि प्रीवियसली ये हो चुका है। इसीलिए मैं बोल रहा हूं, मैं यहां पे कोई आप लोगों का मन में शक या डर नहीं पैदा कर रहा हूं, मैं सिर्फ आपको डेटा देके समझा रहा हूं कि आप लोग निवेश जरूर कीजिए, लेकिन निवेश में SIP रूट में ही कीजिए अभी, या टुकड़ों टुकड़ों में आप जो TOP UP मैं बोला हूं वैसे करते जाइए, और जब टाइम आएगा तब आप लोग LUMPSUM कीजिए, वो टाइम जरूर आएगा। मार्केट में हर एक साइकिल में टाइम आता है, तब आप थोड़ा सा LUMPSUM कीजिएगा। उससे क्या होगा, आपका जो टोटल रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा और लॉन्ग टर्म में आपको आपका जो पोर्टफोलियो है वो एक नॉर्मल इन्वेस्टर से बहुत गुना ज्यादा रिटर्न देने का क्षमता रखेगा। और ये सब के लिए एक अच्छा म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो होना तो बहुत जरूरी है। पोर्टफोलियो बिल्डिंग के ऊपर, बेस्ट फंड्स के ऊपर और मेरा खुद का पब्लिकली जो ओपन पोर्टफोलियो है उसके बारे में जानने के लिए चैनल का वीडियो आपका स्क्रीन में आ जाएगा, क्लिक करके जरूर देख सकते हैं। वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो अपलोड करूं वो आप लोगों के पास पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।